हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। हर महिला चाहती है कि हमारी नॉर्मल डिलीवरी हो, ठीक है, बिल्कुल भी पेन ना हो, आराम से हमारी डिलीवरी हो जाए, आराम से हमारा बच्चा आ जाए, ठीक है, इस दुनिया में। तो आज की वीडियो में बहुत ज़्यादा ख़ास tips बताने वाली हूँ मैं। आपको ये भी बताऊंगी कि आपको नौवें महीने में क्या खाना है। देखिए, वैसे तो पूरे महीने जो होते हैं बहुत ज़्यादा ख़ास होते हैं, बट नौवां महीना जो होता है वो बहुत ज़्यादा ख़ास होता है, क्योंकि ऐसे में जब नौवां महीना आपका लगता है तो आपका जो बेबी होता है वो जल्द से जल्द इस दुनिया में आने वाला होता है। तो हर महिला को बेसब्री से इंतज़ार रहता है कि आ, मेरा नौवां महीना लग गया है और मेरा बेबी आने वाला है इस दुनिया में। तो बस मेरी नॉर्मल डिलीवरी हो, अच्छे से डिलीवरी हो जाए, मेरा बेबी एकदम स्वस्थ रहे, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा वो मैं इस video में आपको पूरा डिटेल्स में बताऊंगी, ठीक है, कि आपको वो कौन सी चीज़ें खानी है, क्या करना है जिससे कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो और आपको बिल्कुल भी दर्द ज़्यादा ना हो, आपकी जो मसल्स हैं मजबूत हो, पेल्विक एरिया है जो उसमें लचीलापन आए, ठीक है। सब कुछ मैं इस video में बताऊंगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए। आप लोग लाइक नहीं करते, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे फर्स्ट बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी है उसको दबाकर ऑल पे प्रेस कर दीजिए। आपको इस चैनल पे इस तरह की वीडियो मिलती रहेंगी। और दोस्तों, मेरा एक और चैनल है, ब्लॉग चैनल, अगर आप लोग मेरी लाइफस्टाइल से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आपको। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। चलिए बात कर लेते हैं आखिर नौवें महीने में आपको ऐसा क्या करना है जिससे कि आपकी pregnancy जो है डिलीवरी नॉर्मल हो और आपका बच्चा एकदम स्वस्थ पैदा हो। तो देखिए, अगर आपकी pregnancy बिल्कुल हेल्दी है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है आपकी pregnancy में, तो आप ये tips फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, बस आपको ये tips को फॉलो करना है अगर आपकी pregnancy हेल्दी है, ठीक है। उससे क्या होगा, आपकी डिलीवरी नॉर्मल तरीके से हो जाएगी और आपका बच्चा आसानी से आपके पास आ जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बस आपको सबसे पहले तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, ठीक है। आपका टेंशन अगर आप लोगे, बीपी आपका बढ़ जाएगा तो आपको नॉर्मल डिलीवरी में दिक्कत आ सकती है, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। तो आपको खाना क्या है, देखिए सबसे पहले आप चाहें तो अजवाइन या तिल के लड्डू खा सकते हैं, ठीक है। अजवाइन और तिल के लड्डू आप सुबह को गर्म दूध के साथ खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा आपके लिए। एक लड्डू आपको डेली लेना है, आपको अजवाइन के लड्डू बना लेना है और एक लड्डू डेली अजवाइन या तिल का लड्डू ले लेना है, ठीक है। और गुनगुने दूध के साथ ही इसको खाना है। दूसरा, आप केसर वाला दूध भी पी सकते हैं या फिर हल्दी वाला दूध भी पी सकते हैं, ठीक है।
आपको इतना काम करना है। दूसरा आपको क्या करना है, आपको खजूर खाना है, ठीक है। नौवें महीने में आपको खजूर खाना है, चार से पाँच खजूर खा लेना है। आपके पास एक ऑप्शन और भी है, अगर आपको खजूर नहीं मिल रहे हैं तो आप इसकी जगह छुआरे भी ले सकते हैं, ठीक है। चार से पाँच छुआरे लेने हैं आपको, ठीक है। अगर खजूर नहीं है वरना खजूर ले लेना है। खजूर और छुआरे को दूध में गर्म करके, अच्छे से दूध में गर्म करके हल्का गुनगुना रह जाए तो आपको खाना है, मतलब खजूर खा लेना है दूध में गुनगुना कर गर्म करके और दूध पी लेना है, ठीक है। इसके अलावा आप बादाम ले सकते हैं, चार से पाँच बादाम ले लीजिए। बादाम को आपको बिल्कुल भी आ, मतलब भिगोना नहीं है, ठीक है। बिना भिगोए आपको बादाम लेना है। और आपको इसी के साथ देखिए, अगर आप अंडे खाते हैं, ठीक है, तो आप इसी के साथ अंडे भी ले सकते हैं, लेकिन आपको शुरुआती टाइम में नहीं लेना है, ठीक है। नौवें महीने में ये सारी चीज़ें करनी है, ठीक है। नौवां या आठवां महीना आपका लग गया है तो आप ये चीज़ें फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अंडे खा सकते हैं आप, और इसी के साथ आप अदरक की चाय पी सकते हैं। अगर आप अदरक वाली चाय पसंद है तो आप अदरक वाली चाय पी सकते हैं। अगर आपको चाय नहीं पसंद है तो अदरक आप दूध में डाल के अच्छे से आ, मतलब पी सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप दूध में केसर डाल के भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप इस तरह से ले सकते हैं। और दूध देखिए, हल्दी मैंने इसलिए बताया, हल्दी जो होता है उसमें दर्द निवारण गुण होता है, जिससे कि आपको दर्द बहुत कम होगा, ठीक है। आपके शरीर के अंदर हल्दी वाला दूध जाएगा तो आपको अंदर से आपको जो है, जो भी दिक्कत है, जो भी इन्फेक्शन वगैरह है, वो भी सब ठीक हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें जो हैं खाना पीना है, उसी के साथ आपको वॉक ज़रूर करना है, ठीक है। आपको खाना वगैरह जो भी खा लेते हैं तो आपको उसी के साथ वॉक भी करना है। वॉक बहुत ज़रूरी होता है। आप देखिए जो योगा वगैरह होता है, जैसे कि सांस रोकने वाला योगा होता है, जो वो आप कर सकते हैं। सांस को रोक के फिर छोड़िए, फिर रोकिए, फिर छोड़िए, इस तरह से आपको करेंगे तो आपको जो जब डिलीवरी के टाइम पे आपको जैसे सांस रोक के मतलब नीचे को पुश किया जाता है तो आप आसानी से कर लेंगे, ठीक है। दूसरा आपको और आपको इसी के साथ देखिए गर्म पानी ज़रूर पीना। अगर आपने अभी तक गर्म पानी पीना स्टार्ट नहीं किया है तो किस बात का वेट है आपको, प्लीज़ गर्म पानी ज़रूर पीजिए। गर्म पानी आपको जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। आपकी जो मसल्स है उसमें मजबूत होगी मसल्स, ठीक है। आपकी bachedani ka muh khulna में, ओपन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो आपको गर्म पानी नौवें आठवें महीने में ज़रूर पीना है, डेली पीना है। देखिए वैसे तो देखिए सर्दियों का टाइम चल रहा है तो आप गर्म पानी ही पीजिए, मैं यही कहूँगी। अगर आप गर्म पानी नहीं पी पा रहे हैं तो आप मतलब जो ताज़ा पानी होता है, बिल्कुल ताज़ा पानी, आपको रखा हुआ पानी नहीं पीना है, ठीक है। आपको ताज़ा पानी पीना है। वैसे तो मैं यही कहूँगी कि आप गुनगुना पानी पीजिए, क्योंकि सर्दियों के टाइम है बार बार कौन इतना ताज़ा पानी भरेगा, कहाँ से लाएगा, तो आपको हल्का गुनगुना करके पानी पीना है, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा, ठीक है।
उसी के साथ बस एक सबसे मेन यही चीज़ है कि आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल तनाव नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप टेंशन लेंगी, तनाव लेंगी, परेशान रहेंगी डिलीवरी को लेके, तो आपका बच्चा भी जो है परेशान रहेगा पेट में। जो भी आप सोचते हैं बच्चे के वही बच्चा सोचता है। तो प्लीज़ आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि अगर आप अच्छा अच्छा सोचेंगे, पॉजिटिव रहेंगे, खुश रहेंगे, हैप्पी रहेंगे, तो आपका बच्चा भी हैप्पी रहेगा, क्योंकि उसको हैप्पी मतलब हैप्पीनेस रहेगा, पेट में बहुत ज़्यादा खुश रहेगा, उसकी मानसिक जो है मानसिकता विकास जो है वो अच्छे से होगा, ठीक है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना, परेशान नहीं लेना है। आपको जो नौवां महीना जब आपका लग जाता है, ठीक है, तो आपको बिल्कुल भी ठंडी चीज़ें बिल्कुल नहीं खाना है। आप फ्रिज के निकाल के फ्रिज वाली चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खाना है, बिल्कुल स्किप करना है आपको। आपको वो हर वो गरम गरम चीज़ें खानी है जिससे कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी में जो हेल्प हो, ठीक है। अगर आपने खाना कोई रखा है फ्रिज में तो आपको वो खाना ऐसे ही नहीं खाना है, मतलब ठंडा खाना बिल्कुल भी नहीं खाना है। मैं बार-बार आपको एक ही बात बोल रही हूँ कि आपको इन बातों का ख़ास ख्याल रखना है, आपको सारी चीज़ें गरम-गरम ही खानी है, ठीक है। दूध भी गुनगुना ही पीना है, ठंडा नहीं पीना है, पानी भी गुनगुना पीना है। गर्म चीज़ों का यूज़ करें, ठंडी चीज़ों का बिल्कुल सेवन ना करें, ठंडी चीज़ों को बिल्कुल स्किप कर दीजिए, क्योंकि फिर आपको ही दिक्कत होगी, ठीक है। उम्मीद करती हूँ कि आपको सारे जो इन्फॉर्मेशन है इस वीडियो में मिल गई होगी, आपके सारे जो डाउट हैं वो भी क्लियर हो गए होंगे। काफ़ी क्वेश्चन मुझे आ रहे थे कि मैम हम क्या खाएं नौवें महीने में, तो मैंने आपको पूरा डिटेल्स में बता दिया इस वीडियो में। तो वीडियो मतलब अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को आगे भी शेयर करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में।